नमस्कार आप मुझे देख रहे हैं MNS News पर देखते आज की कुछ खास ख़बरें 11 वर्षे बेटे के सामने पुलिस कस्टड़ी में हुई पिता की मौद तीम पुलिस कर्मी सस्पेड हापड उत्तर प्रदेश में मडर केस में पुष्टाच के लिए बुलाए गए 35 वर्षे प्रदीप तोमर की पुलिस कस्टड़ी में मौध हो गई है मोगे पर मौजू तोमर के 11 वर्षे बेटे ने कहा है कि उसके पिता को लाद घुसो वह बिजली के जटके दिये गए थे इस मामले में एक स्टड़ी में मौत मालवाधिकार का उलंगन है हापुड उत्तर प्रदेश में पुलिस कस्टड़ी में मारे गए 35 वर्षे तोमर के 11 वर्षे बेटे ने कहा उन्होंने मुझे थपड मारा मेरे मूँ में बंदूक रखी बाद में उन्होंने मुझे चिप्स का पैकेट दिया और इसी से कुछ ना कहने को कहा बेटे ने कहा कि उसके पिता बार बार ना पिटने की गुहार लगाते रहे लेकिन पुलिस कर में उन्हें पिटते रहे महाराष्ट पालगर में 4 मनजिला इमारत का हिस्सागिरा एक चार वर्षे बच्ची की मोत महाराष्ट के पाल घर जिले में मंगलवार दीर रात को चार मंजिला इमारत का एक हिस्सा गिर गया जिससे मलबे में दपकर कथी तोर पर एक चार वर्ष बच्ची की मौत हो गई राहत बचाव कार्य के लिए नगरनेगम पुलिस और दमकल की गाड़िया मौके पर मौजुद है एक अधिकारी ने बताया कि एदिहादर अच्सी परिवारों को वहां से निकाला गया है एक तरफा प्यार में पागल प्रेमी ने नविवाहिता का गला काटा महिला को गंबीर हालत में अस्पतार में भरती कराया गया है पुलिस ने इस संबन में मामला दर्ज कर लिया है पुलिस मामले की जार्ज कर रही है अभी तक आरोपी के बारे में कोई सुराग पुलिस के हाथ नहीं आया है अब आप हमारी चैनल को एप पर भी देख सकते हैं प्ले स्टोर में जाकर MNS इंदी लिखिए और एप डाउनलोड करें साथी साथ आप हमारे फेस्बुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उन पर भी खबरे देख सकते हैं लिंक, ट्विटर, हाइक और इस्टाग्राम पर भी आप हमारी खबरे देख सकते हैं आप हमारे चैनल को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और इसे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें अब फिलाल वक्त हुचला है एक ब्रेक का ब्रेक से लोटने के बाद देश और दुनिया की तमाम खबरे देखने के लिए बने रहें MNS News के साथ नमस्कार